हेलो फ्रेंड्स, वैजी पंच में आप सभी का स्वागत है, मुझे अपने व्यूएर्स फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट आई है कि मैं लिजट पापर की रेसिपी पोस्ट करूँ, तो आज हम लिजट पापर बनाएंगे, वैसे तो लिजट पापर कही तरह की फ्लेवर्स में आ तो चलिए देखते हैं और क्या-क्या डलेगा इसमें, तो देखिए फ्रेंड्स यह हैं, उड़त डाल, इसको हमने ग्राइंडर में एकडम बारिक पीस लिया, एकडम पाउडर कर लिया, फाइन पाउडर और उसके बाद महीन चलनी जो होती है, स्ट्रेंडर उससे चान लि है, उड़त डाल का आटा, तो मैं इसमें यह डाल रहा हूँ, इसमें हम आटा लगाएंगे, और इसके साथ ही हम काली मिर्ची लेंगे, और उसको भी ग्राइंड कर लेंगे, डर-दरा पीस लेना है, पानी यूज होगा, ओल यूज होगा, और यह हिंग यूज करेंगे, त और इसके साथ ही स्वाद अनुसान नमक डाल देंगे, हम आगे इसमें पापर खार का भी यूज करेंगे, पापर के लिए वो ही मेन इंग्रेडियन्ट होता है, और हमने जितना आटा लिया है, उसका आधा हम पानी लेंगे, तो उसी वाले कटोरी में मैं यह पानी ले रहा पानी के अंदर, यह डिजॉल्व हो जाएगा, पापर खार के बारे में आप जानते ही होंगे कि पापर पापर खार से ही बनता है, अगर आपके पास पापर खार नहीं है, तो आप उसकी जगे खाने वाला सोडा यूज कर सकते हैं, हम यह आप यह ले रहे हैं, यह हाफ टी स्पून पापर खार जो मैं पानी में ही डाल रहा हूँ और इसको मिला लेगे और इसके बाद हम यह आटा लगाएंगे पापर का, और एक बाट और हम यहाँ पर वन टी स्पून ओईल पानी में ही मिला लेंगे और इस पानी से हम पापर का आता लगाएंगे और पापर का आता टाइट लगता है तो चलिए अब पापर का आता लगाती है हैल इसको मिला लेते हैं इसमें आवनी नमक डाला था इकाली मिर्ची डाली थी उरड का आता काफी स्टिक्की होता है तो मैं अब फिंगर टिप से थोड़ा ओईल लगा लेता हूं ताकि उतना चिपके ना हाथ के पूर अब ये थोड़ा थोड़ा पानी डालते हूं आता लगाएंगे देखी ओईल लगाया हूँ अठा फिंगर टिप्स पे तो इतना नहीं चिपकरा है देखी ए फ्रेंट्स एकड़म टाइट आता हमने लगा लिया है ये बहुत टाइट है और अब हम इसको मठेंगे या आप इसे कूटना भी कह सकते हैं हम प्लेट फार्म को घोड़ा चिकना कर लेंगे ओल की हल्प से और इसपए हम यह आपना मठेंगे और मapp कर सॉफ्ट करेंगे मठार ना कहते हैं इसे‡ इसमें बहुत जोड लगता है और कम से कम वनाई मिनृत टूर इस तरह से इसको सॉस्ट करना है हमें इस तरह से तो मैं भी इसकी डो पार्ट कर लेटा हूं तो थोड़ा इजी हो जाएगा और आप चाहिए तो इस रोलर पिन की हैट से भी कर सकते हैं या तो इस तरह से बीटी है इसे या इस तरह से कूटिए जो भी आपको इजी लगे यह देखिए इस तो राच्छे से हो रहा है इस तरह से करने से तो इसको हमें सॉफ्ट कर लेना है फ्रेंट्स देखिए करीबन 15 मिन इसको मसल मसल कर सॉफ्ट कर लिया और अब रोल बना लिया है तो अब हम इससे पापर का लोया कट करेंगे जिस तरह से चापाटी का आटा लगाते हैं और उसमें से थोड़ा सा पाट निकालकि उसका पेरा बना के रोटी बेलते हैं उसी पेरे को हम यहां पर लोया करते हैं तो हम इस तरह से पापर का लोया बनाएंगे इस डोल से जो पापर का आठा रहता है कच्छा, वो मुझे खाने में बहुत पसंद है, तो क्या आप लोगों को भी कच्छा आठा खाना पसंद है पापर वाला, अगर हाँ तो कमेंट में जिरूर बटाएं, तो चलिए अब इसको कट करने का तरीका आपको बटाता हूँ, तो मैंने एक नोर्मल ठ्रेड लिया है, इसका एक छोर मैं अपने ट्राइपोड को, अपने ट्राइपोड से बांध रहा हूँ, आप भी किसी हुक से बांध लेजिए, एक किनारा, तो इससे कट करने में काफी असानी हो जाएगी, और अगर हुक नहीं है, तो आप घर में किसी को खरा कर लिजिए, वो पकर लेगा एक किनारा, और अब मैं यहां से इस एक हाथ में, लेफ्ट हैंड में मैं रोल को पकर रहा हूँ, और राइट हैंड से इस तरह से, अब देखिए कितने अराम से कट हो जाएगा, यह देखिए, कितना बराबर कट हो गया, उपर नीचे बिल्कुल भी नहीं है, तो यह कितना इजी तरीका है, और अगर आप नाइफ का यूज करेंगे ना, तो यह अभी सोफ्ट है, तो डब जाएगा निचे से, उतना अच्छे से कट नहीं होगा, उतनी सफाई नहीं आएगी, तो आप इस तरह से ही कट कीजिए, जो फैक्टरी में बनात नहीं तो इससे काफी जली-जली कट हो जाता है, तो एक डोल से हमने इतने कट कर लिए, एट पीस, और इनको हम लोया बोलते हैं, अब हम इनसे पापर बेलेंगे, अब हम इन लोया पर थोड़ा सा ओईल लगाएंगे, ओईल में कोट कर लिया है, और अब इन्हें धक्कर एक घंटे के लिए रख देंगे, तो अच्छा बेला जाएगा पापर, और वैसे ऐसे कोई बात नहीं है, अगर आपको अभी बेलना है, तो आप अभी भी बेल सकते हैं, पर मैं अब इसे एक घंटे के लिए रख जाओं आपके पास अगर ये नहीं है, तो आप नोर्मल चापाती वाला बेलन भी यूज कर सकते हैं, अब एक घंटे बाद हम ये पापर अब बेलेंगे, एक लोया लेते हैं, इसे रख कर, मैं ये पापर वाला बेलन यूज कर रहा हूं, और बेलन को भी हलका सा चिकना कर लेता हम इसे पतला बेलेंगे और गोल बेलेंगे इसे किनारों से थोड़ा पतला बेलना है, और लगभग लिजित पापर जो बजार से आते हैं, यही साइज होता है, और यह देखिए, पतला पापर बेला है हमने इसी तरह हम और पापर बेल लेंगे, और यह देखिए जो पापर का बेलन में बोल रहा था, इसमें लाइन है और यह पतला है, फ्रेंड्स, जिस तरह मैंने पापर बेला है बाद की लोईों से भी मैं इसी तरह पापर बेल लूँगा अभी मैंने इन्हें प्लेट में रखा हैं आप चायंट और प्लास्टिक सीट पर भी रख सकते हैं इन्हें मैं आप पंखे के निचे रख दूँगा और सुकने दूँगा और इस वीडियो को मैं यहीं पर खतम कर रहा हूं आज संदे हैं और अभी रात के 11.30 हुआ है तो मैं इस वीडियो को पोस्ट करूँगा अभी तो पोस्ट करने में भी थोड़ा टाइम लग जाएगा तो इस वीडियो को हम यहीं खतम करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बटाऊँगा यह पापर सुकर कैसे बने हैं और इन्हें रोस्ट करकर भी दिखाऊँगा आज की वीडियो में जो हमने पापड का आटा लगाना सीखा है इसमें आप एक चीस पर ध्यान जिरूर डीजे जब आप पापड बेले तो चकले को यानि के प्रेटफार्म को और बेलन को डोनों को ही थोड़ा चीकना कर लीजिए जिससे चिपकेगा नहीं और अच्छी तरह बेला जाएगा फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसको शेयर कीजिए और लास्ट यह मैंने मूंग डाल के पापड का रेसिपी डाला था तो उसका वीडियो का लिंक मैं आज के इस वीडियो के डिस्क्रि तो मैं चलता हूँ बाई फ्रेंड्स